असलाम लेकन नाजरे प्रोग्राम इसलामवा टाइम में आँए अधान मुदसरुसे नाजरे एद खाम पो अजी प्रोग्राम कर रहे हूं हैं एद खाम पो बजर जलास पी शूरू थी चुकुआ है वजर जलास में कट मोशन्स तजावीज अपोजिशन जो खिताब अपोज यह रवायत रही है तो हम तो रहते हैं घटी तज्वीज उजिए क्यों पॉजिशन कंसिलर कर दिया है कोशिश कर दिया जे को ने जो प्लेन है पर इपड़ेट किये हो इतफाक साइब बजट भी पेश्ट भी पेश्ट वाई है सब्सक्राइब कर दिया है जो प्रोगाम असाइन बाबत करना से को मजा सोडी के रहा है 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 हकुमाजी को बजट पेश की हुआ इंसा हवाम के कड़ो रिलीफ मिलन दो या ना मिलन दो इन बाबत पार्लिमेंट इन साइक गालबोल करना से अजरे असाइन यह थे सोडी अजी हकुमाजी कार करते की वफा की बजट बाबादा जे प्रोगाम में गालबोल करें और डॉक्तर दर्शन बेश्ट अगर मोजुद न सीनियर प्यमलेंजार रहनमान मेंबर को में असंबली नुए नुए अगर मोजुद अगर मोजुद अ हुद्सार की माबदायाँ असाँ के तॉर चलियो नहारासर 14 चल्वक कंतल्यों प्या पाता अवां में पुछो इन साथी अना सब शयूं कंट्रोल में चीवें तानिसो जेकरें कनक के तानिसो अटे के रिसो चावरान के रिसो नुए तानिके रिसो रोज बराजिश रिसो इविन पेट्रोल तो आदिसो, तो सब शवयू उजे कहने कंट्रोल में चुए है, बजट खाँ पहने ही, अवाम गेतरों रिलीव मिलिवा, तो बजट में अजया वधीक उनके रिलीव मिलिवा, तो मा सम्झा थो, असाद मुत में आयो आयो आयो, पर असाद मुल्क यवाम ज सश्थी तिवे, इनमें क्रेडिट हकूमच उतना है? तो आ शेयों थे कंट्रोल कंडायों नौंक है तंट टाइम लगा नवा अले हैं अन्यू word जाज है इसी कहना है। आईलं जो बूए रैट शार सो चार सो रैट को आए रिखराण में हो। भी थे यहें आताम अराण जिरोहिकों अकौन था hesitantौन भाल भानाल भाना मि माध यहत नहां नहीं पहरा पैरेख गहते साख़ोब कोई से डिजन वारेत्व सफ़िय देटाय और सभा अग हाँधोर्ण पैरेकशा इसाट कर दो जो कि अधिन जया है यह था गाल बजट परने यह हमेशा थिन जो जोन जो करें थे आ तो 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 आए उटा दियुनें सब पाजिटिव तो नहीं पाजिटिव यह हो दा तो मार्कीट में तौ आवे जो तौ आए टो अवाग्यों जो चुन जा रेटरी द अगर मारून का पुछानदा हो तो इंग एंग आप वी एंग तरी पार्वन का आम रेश्यों तो आनिसो जे को पहरे आज जो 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 जहारा महिंगाईता है नो को शक कोने साइए को जो असा कीर जो नंदी वाय चरियों अफिर जो जो फॉट जो जो पगारू भी वदाई वे जो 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 कि पाल बाच जो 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 आहींद भीपरसंट उतायों है तरह कुछ परसंट परसंट थायों है। उताय ठीड़ जट्ती परसंट थेसंट फिस्टी परसंट थे समय ये औरो को जबेसा थे बज हम सबर्थेट आप वजीर आजम वजीर खजाना हो ना अर्टोमेटकल लिए यह करेट औरंग जेब साब करी नहीं थो तहां जाल बादन और जेब साब ही करकोमा जो हिस्स हो पार्टी जो सेनिटर भी आ है हकोमा जो हिस्सो भी आ है सिर्फ बिनिस्टर जात में तो कुछ नहों दो है इंजे पहुंआ भी एन हो दो है क्यादत हुं दिया जेका और की रोड मैप नी दिया तहन तरीके जाहिन इन शाहिन दे अमल त्यांड को जे और वाश है थे थे पाई अजे जी गाल हो दिया और यह यह जी जो एड़ी शे फिलाल का मुझी नजर गाने अक्रमें यह बदाए जो प्लाइव और आयूब साब यह जो अपोजिशनल लीडर जी तो ड़िवडी तनकीत हो करे इनन के राजी कंदों इन तरजावे शामिल करनो था आँ आज़ जो सा यह तो हाँ समझी सागोथा पर यह जो पांट कि जो को एक जगाद इस्टेंड नथ हो गए तो उन जी गालियन के कितरों स्टेंड बिला दो कामरान मुर्ता साब है कामरान मुर्ता साब के सो दिन भी मुकमल हुए है और बजट भी आ गया है किसे देख रहे हैं इस पे मतलब कोई पाजिटिव पॉइंट आपको कोई नजर आया कि यह चीजे चले अच्छी होगी इस अकूमत ने कर दी देखी इस वक्त तो शायद मेरा कोई जो भी मैं कहूंगा वो एक बाइस स्टेटमेंट होगा क्योंकि हम अपोजिशन में तो स्टिल आप अपने से पूछो ना कि आपको कोई पॉजिटिव चीज नजर आई है अभी तक होकूमत के सौ दिनों में कोई अच्छाई कोई आप ही हैं हम अपनी राय दो ने अपनी राय ऐसा है कि अपोजिशन तो फिर ये कहती है कि सब कुछ खराब हो गया है मगर इनफेक्ट सब कुछ खराब है लोगों को जैना वो लोग तंग है और लोगों को कोई रिलीफ नहीं मिल रही और यह जो बजट अब दिया है इसमे उनने दो तबकात बना दी हैं बरहमन का और शूदर का फाइलर और नान फाइलर एक बरहमन हो गया एक शूदर हो गया तो ये तबकाती निजाम को जो ना वजीर साब कह रहे हैं कि नान फाइलर अगर घेरे में आएंगे तो टेक्स अच्छा आएगा बारा फीसाद जो हमा ये लोगों किसे निकाल लेंगे, अपनी जेब बर लेंगे, तो उसके बाद लोगों के पास अगले साल कुछ देने को नहीं होगा, तो भी ये सारा कुछ फाइदा नहीं है इसका, वो बेचारे बैंकर है, बैंक चलाते चलाते आये, उनको बज़ट पे लगा दिया, अब बे जिस पार्टी का मर्जी हो, जो सोला माँ जब आपकी पार्टी अतहाद में थी, उस वत भी एक बज़ट पेश हुआ था, वो जादा अच्छा था या ये खराब जादा है, बात ये है कि ना चड़ाई अच्छी है, ना उतराई अच्छी है, वो आप कंबल जो है ना, वो क परस नहीं करेंगे, उस वक्त तक खालाद नहीं ठीक हो, जरूरी है, अवाम को आप अपील करेंगे, वैसे बत्तौर पाले मुटे रहें, अच्छे शेरी के ऐसे कि टेक्स दें, देखिए टेक्स दें, मगर वो टेक्स जो है ना, वो हकीकी होने चाहिए, आप फर्स करें कि आप जो टेक्स दिया जाएगा, यानि मैं अगर सौर प्या कमाऊंगा तो पैंतिस रुपे मैं उसमें से ले दूँगा, ये क्या जो है, ये एक आम प्रूडन्ट माइन को अपील करता है, कि कोई शच्छ सौर प्या कमाने के बाद उसमें पैंतिस रुपे सरकार की होले कर कि जिनाब ये आप का हो गया, पैंसेट रुपे मैंने कमाए है, इसमें से मैंने खरसे भी करने है, और इसमें मैंने बच्चत भी करनी है, कोई अच्छा बुरा वक्त आ गया, वो भी इसमें से गुजारना है, कि ओ पैंतिस रुपे में आपने अच्छा बुरा वक्त भी मे मैं आएमेफ को खत लिखू हूँ आप समझते हैं आपकी पार्टी के सरफा मौलाना फजर रमान साब भी आएमेफ या किसी को खत लिख दें के बीजी ये नजाम सही नहीं चल रहा हम जरा मुतमिन नहीं है देखिए मौलाना मेरा ख्याले इस तरह के अरकते नहीं करते मैंने मौलाना की बहाफ पर तुमनता जवाब नहीं दे सकता हैं अगर बैसे मैं आपको बता रहा हूं यह जो माजे साजे वाला तरीका का रहा है यह सरफ गंड़ा फूर्श आप कर सकते हैं या उनके लोग कर सकत मौजम्मत करते हैं उनके गलत किया मैं मौजम्मत महीं मतलब यह बस उससे यह एक्सपेक्ट किया जा सकता है खरीब से बहुत बहुत शुक्रिया ज़र्श आपको बेज़ेट ने सो डीजी कारकतिके किया रही वेल्कम बेक नाजरें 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 पीपस पार्टी जिया मिम्बर कोमिस्वली सीनियर अगुआ मिर्जा एक्तियार बेगस्ट मौजुद अनपान मौशिट जह वाले साम वरी जान था रखन सो डिन मौकमल थी आन हकुमत के आई बज़ेट भी अची हो ने बाबत मिर्जा साब सामा अनपाना सिप्स पार्टी जो शाय स्टेड़ना मिर्जा सब सो डिन भी एकुमत को मौकमल होगे वफाकी बज़ेट भी आ गया आप क्योंकि मुईशित को बड़ी अच्छे तरीके से जानते हैं आपके नजर में ये सो दिन इनके कैसे रहे और ये बजट कैसे रहा है देखें दो अलदा अलदा चीज़ है बजट जो पेश किया गया है वो उस वक्त पेश किया गया है जब आइमेफ से हमारे एक मौहाइदा निगोशिट हो रहा है आइमेफ की शराइत है और फिसकल स्पेस बिल्कुल हमारे पास नहीं है लिएज़ हमें टेक्स रेविन्यू को जो टार्गेट दे या है बारह हजार साथ सो अरब नेक्स्ट वो पूरा करने के लिए हमें इजाफी टेक्सेस भी लगाने परड़ा है और कुछ मारा तो खतम भी काट रहा हुए बारह हजार पूरा कर लेंगे टार्गेट यहां तो आठ सो पुरा नहीं हुआ बहुत मुश्किल अभी जो था साथ हजार नौसो वो उसमें शौट फॉन हुआ है लेकिन काफी हब तक पूरा हो गया है लेकिन बारह हजार में चार सो मैं समझता हूं 40% इजाफान ने हासलने कर पाएंगे क्योंकि आपके GDP ग्रोथ जो आपने बनाई अपनी वो 3.5 बनाई है 3.5 को ऐसी GDP ग्रोथ नहीं है कि इसमें आप बारह सो या तेरह सो अरब रुपे टैक्सेज ले यह स्लो GDP कहलाती है तो एक तो यह है कि नए टार्गेट जो तयून करा है यह मुश्किन आपने नाउन फाइलर पे डिपेंडेंट किया है कि नाउन फाइलर के वपर गेरा तंग करेंगे तो फिर शायद हम पूरा कर देंगे यह तीन सेक्टर में अगर यह कर लेते हैं रिटेल, होलसे, रियल स्टेट और एगरिकल्चर है वो काफी हता कि इनके नए रविन्य होंगे और जो सेक्टर एडिन्टिफाइ कर रहे हैं जो हमें ड्राइब करके आगे लेके जाएंगे माईशत के बाहली के लिए वो दूनु सेक्टर आईटी है और एगरिकल्चर है, हमने एगरिकल्चर को एगनूर किया और जिसके विस्टेश साजम यह आप ने बतौर एताहदी एगनूर किया तो पिछले साल जो हमारे अगरिकल्चर का जो अधव आए 6 अशारिया एक फिसद आया है, जो बेतरिन है आपकी गहों के बंपर क्रॉप हुई आपकी कॉटन के बंपर क्रॉप हुई आपकी राइस के बंपर क्रॉप तो यह तमाम चीजे वह हैं कि जो जिसने आपकी और ना सर्विस सेक्टर ने किया एग्री कलचर ने किया तर्ग अग्री कल्चर को क्यों इस पर पर्रोटेस्ट कर रहा है। और सनदकार जेमबर्स यह पर्रोटेस्ट क्यूं कर रहे है। पिंडी चेमबर में सुईर अलताफ ने मुझे बात की थी हुआ यह है कि एक्सपोर्टर का एक परसंट हम टेक्स लेते थे और वो उसका फाइनल होता था अब इन्होंने यह स्कीम खतम कर दी है अब एक परसंट के वजाए यह नॉर्मल टेक्स रिजीम में लिया है जो 29 परस पिंश्वीश का इदार भी कर रहा है कि एक्सपोर्टर को डिस्टब ना करें एक्सपोर्टर वह वह है कि जो आपको डॉलर कमाके दे रहा है और वो बड़े मिश्कुलों से कमाके दे रहा है मारक अब भी 22-24 परसंट हो गया विजली के कीमतें बढ़ गए गैस के कीमतें मिनीमम बेज़ बढ़ गई लेकिन पर लिक तो चाचा के रही है नून लिक के रहे बोत अच्छा लेकिन ने तो पेश किया किये हैंगे हम जो अच्छी चीजे उनके तारिब भी कर रहें लेकिन जो तहाफ़जात हैं वो बहुँ हम बतला रहे हैं कि वह तहाफ़जाद बि को शॉर्ड लिक कैसे समझते और पार्टी की हैसित में इस बजट को कैसे देख लेगे जब हम पार्टी में होते हैं तो हमें पार्टी के लाइन टो करने पड़ती है लेकि मेरी जाती हैसियत में मैं एक एकनोमी के स्टुडेंट सुबह तो पर शाम माश्वत पर बात करता रहता हूं मेरे नजदेक इनोंने जो रेविन्य कुलेक्ट करने के हदाइब तैकर रहे हैं यह रिलिस्टिक नहीं है और उनने हदाइब को पूरा करने के लिए जहां जहां चुरी चलाई है वो उस इतना लग गया कि पंदरा परसन लग रहा है कि पांच परसन है इतना तो नहीं है लेकिन बेराल एक तरफ सैलरी बढ़ाई है तो एक करफ टैक्स भी लगाया गया तो यह सब चीजें जो तजाद है पिपस पार्टी का इतराज क्या था बजट के वाले से जो आज मुलाकात मिटिंग है हमने आज भी मैंने अटेंड नहीं किया है बेसिक प्रोटेस्ट क्या है बेसिक उनका यह था कि हमारा वो एग्रिमेंट जो हुकुमत साजी के लिए साइन हुआ था उसका अमल दरामत नहीं हुआ अभी तक 50% मुश्किल अमल दरामत हुआ है पिपस पार्टी ज नून से कि यह क्या कि जिए अभी जो एलेक्शन के बाद हुई है आट फर वरी के बाद हुआ है तो इसमें 50% इस एग्रिमेंट की चीज़ अभी तक पूरी नहीं हुई है फिपी एस डीपी पे पते था कि किन सुबह में कितना कितना देंगी और हमसे पूछ के देंगी तर कियाते हैं इस तरह से तो हमारे लिए बड़ा मुश्किल होगा इनके साथ जाएं क्योंकि हमें अपने हलकों में फेस करना पड़ता है लोगों को और हमारे पास कोई जवाब नहीं है आखर मैंसर बताईगा आप जाती दोर पे क्या चाहते है या पार्टी चाहती है पी पार्टनर्शिप है जो बलावल साथ में कहा था उस सिंद्ध का कामियाब मॉडल है दूसरा गोल्डन हैंडशेक है अब बहुत इसाफ़ी वालों को मिला था पहले बैंकों में सब को मिला अभी बैंक यूवी एल और उससे पी आई के मलाजमें मान जाएंगे इस शर्त पर को देख गे एक शर्त ये बहुत बिए करदいい के एक एक यह भी शर्ट है कि इसको कामन फूल में ले जायें लोगों को बरहल हमारे शर्त यह है कि چूले भुजाएं नहीं चूले जलाये अगले सो दिनों में उसको पूरा करेंगे खामी को देखें जी अभी तो इक्तिजा है और आप जे भी जान दें कि पिछले अलाद के साथ बिगड़े वे लाद थे कि पाकस्तान एक ऐसा वक्ता आ गया था कि दुन्या में तनाई पहुंच जा था हमारे दोस्त हमारे सुधी अरब वो चैनल जैसे मुल्क हमसे नराद हो गया है अब इन सुध दिनों में आप ये देख रहे हैं कि युग पूरी कौम के सामने है किस तरह सुधी अरबिया से कितने फ़फ़द यहां आ चुके हैं और कितने मज़ीद आ रहे हैं और कितनी इन्वेस्मेंट वो यहां कर रहे हैं इसी तरह आप युएई की बात करें वो कितनी इन्वेस्मेंट यहां कर रहे हैं आप चैनल की बात करें तो इसी तरह मैं तो यह समझता हूँ कि इस सो दिन के अंदर इतने आमने खारजा पलिसी बेतर बनाई जार हम तना तो कुछ भी नहीं है तो दुनिया के साथ ही चलेंगे और आज अलहमदलिल्ला पाकस्तान इस काबल है इसको काबल कबूल समझती या अच्छा तसावर क्यों नहीं करती उसके पीछे क्या वजवात है तो वो तो यहीं समझेगा कि चैना ने जब सी पैक शुरू किया तो आगे सी पैक मज़ीद अजाफा होना चाहिए ता उसका अगर पाकस्तानी क्यों पाकस्तानी सोचता है अग तो समझेगे यह अपोजिशन जस तरह चाहिए के साथ तलकात खराब किये थे सओधी अरब जासे मुलकी साथ तलकात खराब किये थे यह भी इंटरनेशनल का साथ साथ जिए सवाइड़ी अरब ने एंवेस्टमेंट के यहामी भर दी है इस हकूमत के साथ मौाइदे हो कि अगर वो यहां पे आते हैं तो बेसिक आप देख रहें कि एक बिलियन डालर जो है रेकोडिक में सौधी अरब ने हमें दे दिया है इसी तरह बाकी मामलाद जो भी हमने माय देखी हैं जब शुरू होते हैं तो आप देखें कि जब फिफ्टीन बिलियन पैसाज इन्वेस् में पकाम तो पकस्तानी को गरें गाना बोजगार तो पकस्तानी लोगों को मिलेंगा तो जब लोगों की फीकस आमद नहीं बढ़ेगी तो लोग खुशल होंगे यही तरीका कार रहा है पहले इससे पहले हम करजे लेते ते लोगों पास जाते थे अब अभरा लोग की बाइब कर दोड़ दिया है हम यह कैपने आइनवेस्टमेंट करें पाकस्तान में आगर और इस इंवेस्टमेंस ने इंचाला पाकस्तान बनेगा आप देखेंगे कि ना सिर्फ यह मैंने अभी पांच मुल्क गिनाये हैं बहुत सारे मुल्क एरान से चाहिए आपका रिश्या चलती रहेगी स्यासे तब ही होगा यह पाकस्तान होगा आखर भी यह बताएगा है अलेक्शन के दिके दिनों में मेनोफेस्टों में पीमेलन ने बिजली के यूनट कुछ फिरी का था वो अमल द्रामद कब होने वाला है देखें जी अभी अमल द्रामद अभी भी हमने फिरी हो गया है कि फूरी हम उनको दूसरे लिगा के दे रहे हैं सोलर सिस्टम लिशां के देए है और सोलर सिस्टम भी हमन augmented टेक्स खफ्तम कर दिये अब पूरे पाकिसतान ने बूट से अपने लोगों को अपने गरों को अपने एंड को अपने tal को वो ए le भी मिलेगा बहुत बहुत पहुत शुक्रीया नाजरी ब्रेक था उटों ब्रेक जिनारे जे पार्लेमेटेरिन सर गाल बोल कई सी पार्लेमेटेरिन जी गाल बोलता है बुदी अपोजिशन जो भी मोकफ आवज जो कामरान मुर्तजा पेश के हो तो हूँ मुतमिन ना है अगुमती मोकिफ भी तामद हो आई जिये ते मिर्जा एकतियार बेग बतोर अताहत ही नहीं पीपल्स पार्टी जे एगवान जी एसे साँ पीपल्स पार्टी जो मोकिफ थाम हो तो प्रोग्राम जे आखर में असा सनावला साब न सीनियर जनलिस्टन हैं जिक फनास जी बीट भी कंथा हैं काफी गहरी नज़ाता हैं कुछ नहीं पे निशा है सोशल मीडिया देख वीड प्रोग्राम जेए सोड़ी जी बतौर सहाफी उननकी अडिटी बजट हो किया दाए सबसे पहले सो दिन की कार देगी कोई दोनों चीज़े कटी आगे सो दिन की कार देगी सो दिन मुकमल होएं वफा की बजट भी आगया अब आप क्या इसको देखते हैं ओवर व्यू क्या निगरान हकूमत से पहले इनकी हकूमत थी और निगरान हकूमत में भी असल में इनकी हकूमत थी तो पालिस या तो वो ही चल रहे हैं और जो एकानमी की सुरत इसाल है उसमें आयम f आ के प्रोग्राम। है, और निगरां दोर में इनके साथ बाठीछ जाथ Sind की ती बजट उसे के मताबक है, तो सो गमें ज्यादा ज्यादा यही कर सके हैं कि I.M.F. का जो प्रोग्राम है नया प्रोग्राम लांग टर्ण बेल आउट पैकेज है वो लेने में ये काम्याब हो जाएंगे और उसके लिए इन्होंने एक बहुत बड़ी कीम अवाम को कोई फायदा नहीं होगा नहीं अवाम को फायदा लांग टर्ण फायदा जरूर होगा लेकिन फारी तोर पर अवाम के उपर यकम जुलाई से जो ये बजट आ रहा है उससे अवाम पर प्रेशर और बड़ेगा अब देखें ना अगर चार पांच सो अशिया पर GST की एक्जम्शन खतम हो रही है तो उससे प्रेशर आएगा आपकी बिजली गैस की कीमतें बड़ी है गुजश्टा डेड़ से दो साल में आपको पता है गैस की कीमत तो ग्यारा सो परसंट बड़ी है और बिजली की कीमत में दो सो परसंट इजाफा हुआ है और यही अब करने जा रहे हैं क्योंकि जो एग्रिमेंट होगा उसमें आप कोई सबसीडी नहीं दे सकते तो मजीद प्रेशर बड़ेगा मजीद अगर रिफाम एक सवाल ये भी है जो आपने सवाल बड़ा एहम पूछा था वफाकी वजीर और अग्जेव साब से उनसे आपने पूछा था यह मराद यह तुर्णा खुफिया मराद क्या है मुझल किस किसम के आम लोग जो हमारे स तरीका कार तैकर दिया कि एक लोवर मिडल क्रास और गरीब आदमी के लिए भी ऐसा मौका होता है कि वो अपनी लाइफस्टायल को बेतर बना सकता है उपर जा सकता है बदकिस्मत ही यह है कि पाकिस्तान में तबकात बन गया है और यही आपका जो सरकारी शोबह उसमें भी तमाम के पिट्रॉल, ट्रांसपोर्ट, हेल्थ, रियाश की सहूलत यह सब चीज़ फ्री है और अनलिमिटेड हैं बाहस चीज़ों में तो अनलिमिटेड मैं इसलिए कहता हूं कि डाकॉमेंट्स में तो उनकी लिमिट्स है मतलब है किसी को पांच हजार यूनिट विजली फ होते हैं, यह वहां से फिर मरात लेते हैं, तो मरात पे मरात हैं और उनको कम करने का इनिशाट यह करेंगे, इस सारी चीज़े खतम हो जायें, तो हमारा कितना बोज कम होगा, अगर यह खतम होगा। सर खाली जो फियूल है ना फियूल और ट्राश्पोर्ट है वो हजार अरब रुपए के करीब है आपके चारों सूबों का और वफाक का मिलागा है मतलब हमारे जो अठावा का बजट है उसमें एक खरब इसके उपर है मतलब वो एक तो लीगल तरीका है लीगल तरीके से भी होता है मैं अब उसकी एक मिसाल दूँ पीटी आई के दोर में एक वजीर साथ थे सैंस अंट टेकनोलोजी के वजीर थे वो जब जाने लगे 25 गाड़ियां ले गए वो साथ और जो नए वजीर आए उन्होंने तीन महीने कोशिश की कि गाड़ियां वापस मिल जाएं गाड़ियां unlimited fuel driver तो उनको मजबूरन उन गाड़ियों के जो fuel कार्ट थे वो बलाग करने पड़े और मीडिया को ख़बर देनी पड़ी ताके वो गाड़ियां वापस आजएं तो यही सुरत आल अभी भी है यही सुरत आल माजी में तमाम हकूमतों में थी आप यहां देख रहे हैं ना पार्लिमेंट की आप देख ले यह जो पार्किंग भरी पड़ी है अगर हम इसको थापित करने जाए ना अगर हम इमानदार कौम बन जाएं तो पताए चाहिए इम्रान खान वजीर आजम बनने से पहले क्या कहता था कि मैं सैकल पर आऊंगा जिस दिन वजीर आजम बना है उस दिन हलीकाप्टर पर चड़ा है और जब उत्रा है उस वक्त तक चड़ा रहा है यहां से बनी गाला तक हली काउटर पे जाते थे यूनिवर्स्टी का भी काउट जी जी तो यह आप देख लें हाँ यूनिवर्स्टी बनाना था तो यह बाकियों का भी यही हाल है अचा एक चीज़ यह भी बताते जाएगा कि यह इस बजट के अंदर कोई कट शट है मतलब यह सिर्फ गरीब तब का ही मतासर है कोई कट नहीं है तमाम का बजट बढ़ाया आप अंदाजा करें शरम नहीं आती इनको मैं यह बार बार कहता हूँ 35 करोड उपए सिर्फ वजीर आजम हाउस है आपने देखा है यहां पीछे ही है उसकी वजीर आजम हाफिस की यह साइड पे है उसकी रेनोवेशन के लिए 35 करोड उपर रखा है और 16 करोड उपए भी एक महीना पहले लिए है सप्लीमेंटरी गरांट वो भी रेनोवेट करा रहे है भाई प्राइम मिनिस्टर को क्या है आफिस को अपने को रेनोवेट करने की रेनोवेट हर वजीर आजम करता है तो क्यों करते हो भाई? आप पैसे बचाए इस वक जरूरत है आपको फिर आपने वजीर आजम माफ्स और हाउस का बज़ेट बढ़ा दिया 30% आपने बाकी सुप्रिम कोर्ट का बज़ेट बढ़ा दिया आपने हाई कोर्ट का बज़ेट बढ़ा दिया सब को खुश करने के लिए इसे अवाम को कोई फाइदा नहीं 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 उनके एक जो जहनी तसली है ना उसके लिए एक जो हमारे जहन के अंदर फ़तूर है उस फ़तूर को सब्स आप यहां 24 क्रोड की बलके 40 क्रोड की DMW सेडन हाई बुलेट पूरूफ सिकूर्टी गाड़ी में फिरते हैं एक नहीं चार चार गाड़ी हैं वजीर आज़ां की बाकी लोगों की है मिनिस्ट्रों के पास बुलेट पूरूफ गाड़ी है अदारा शुमारियात कहता है कि पह 24 परसंट है जो देखी जाती है अगर उनको जहां पर कम नज़र आ रही हो महीने की वो इसको काउंट करते हैं जहां वैसे उसको काउंट अगर यह 11 महीने की काम होरी होती वो 11 महीने को काउंट करते हैं जो एक्च्वल एकानिमी में काउंट होती है वो पूरे साल की होती है जब ये जून खतम होगा तो आप यकम जुलाई को देखना CPI आएगा Consumer Pride Index वो 24% से ज्यादा होगा ये मैं प्रेडिक्शन कर रहा हूँ आप देख लेना अकर मैं ये बताएगे ये जो नान फाइलर वाला चक्कर है इसका कोई फाइदा होगा आपको पताए फाइलर कितने हैं इस 25 क्रोड लोगों है एक परसंट 25 लाख लोग है तो जो 24 क्रोड 75 लाख लोग है उनके लिए क्या क्या मुश्किलात आ रही है आप अंदाजा कर ले अच्छी बात है ने मैं देख फाइलर हो जाएंगे आपकी चलता निजाम ही ऐसे चल रहा है उसका नुकसान क्या हो रहा है आप ये बरलाबार चीजें जानी चाहिए लेकिन आप जो फाइलर बनाते है तो उसका तरीका कार असान होना चाहिए मेरे जैसा आप जैसा पड़ा लिखा फाइलर आप खुद कर सकते हैं आपको वकील रखना पड़ता है आप कहते हैं जो 50,000 रुपे महीने कमाता है उसको भी फाइलर होना चाहिए वही 50,000 तो बिजली का बिल देता है हर बन्दा आजकर आटोमेटक फाइलर हो गया ना टेक्स की बन्दा है आटोमेटक नहीं हो सकता ना यह सिस्टम हो सकता है देखे ना जो 50,000 कमा रहा है यह भी ख़वर बता देजाए कहा जा रहा है कि प्राइविटाइज कर रहे हैं एक तरह का एफ बियार को किसी कंपनी को दे रहे हैं कि टेक्स कलेक्शन करें उसका बेनिफिट होगा आवाम को बेनिफिट यह होगा कि जो लोग डिजिटल में आ जाएंगे ना उसमें फिर आपको जो खर्चे करते हैं जिनके पास सरमाया है वो साहिब सर्वत लोग है उनको बासानी पकड़ा जाए पर लिजिट यहां जाएंगे उनको नजर आ रहा है और डिमांड के साथ साथ प्राफिट जाद है अभी तक सरमाया कार आया नहीं है ना डुमेस्टिक आ रहा है ना इंटरनाशनल आ रहा है जब आएगा तो फिर बात करेंगे बहुत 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 शुक्रिया साथ आपने अपने किम्दियों नाजरे है जब प्रोग्राम में असाम वफा के बजड़ें सोरी निकार कर दीजिए वाबस गाल बोलके इंसाखार पाजमें जबान उतसर के दीन आजाज़त इंदर रफ्ते बेरास